नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुड धर्मार्थ पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, इसी दिन किया जाने वाला पंडित जी द्वारा बताया गया, पांच कनेर के फूल वाले उपाए भी है, जो कि दोस्तों बहुत सारे लोग पहले कर चुके हैं, पर कुछ समय से वाला उपाए लोग भूल चुके हैं, क्योंकि दोस्तों इस उपाए को हमने आपको बहुत दिनों से नहीं बताया है। पर दोस्तों उपाय जो भी होता है वो हमेशा काम करता है। जो भी व्यक्ति उस उपाय को पूरे मन और विश्वास से करता है। भाई उसके लिए वो उपाय जरूर काम करता है। तो दोस्तों आशाध महीने के पहले सोमवार। मतलब कि 24 24 के दिन आप लोगों को ये 5 कनेर के फूल वाले उपाय जरूर करना चाहिए। पर दोस्तों ये कनेर के फूल वाले उपाय हमें क्यों करना चाहिए। इससे हमारा क्या फायदा होगा। तो देखो, हम आपको यहां पर बता दें। सोमवार का दिन सबसे पहली चीज भगव उस दिन आप यह समझ सकते हो, कि उस दिन आप भगवान शिवजी को बहुत आसानी से प्रसन्न कर सकते, अब प्रसन्न कैसे करोगे, उसके लिए आपको कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, तो उसी में से दोस्तों एक उपाय है, जो कि पांच कनेर के फूल वाले उपाय है, दोस्तों, पांच कनेर के फूल वाले उपाय हम जब करते हैं, जब हमारी किसी भी प्रकार की कोई मनोकामना होती है, जो कि लंबे समय से पूर्ण नहीं हो रही होती है, और उससे हमें पूर्ण करना होता है, यदि आप लोग भी इस उपाय को सोमवार के दिन करना चाहते है तो आप इस उपाय को पहले अच्छे से समझ लेना, सुन ना लेना। उसके पश्चात करना आपको इस उपाय का फल जरूर मिलेगा। और इस उपाय को करने से आपके घर में चाहे किसी भी प्रकार की दूख और समस्या क्यों ना चल रही हो। आपको उसका कारण भी नहीं प पर आपको इस उपाय को करने के लिए अपने दोश को पता लगाने की भी जरूरत नहीं है। या आपके जीवन में जो दुख और परेशानिया हैं उन दूर करने के लिए किया जा रहा है या आपका कोई बड़ा काम है जो कि नहीं हो पा रहा है। प्रिद्धी को बढ़ाने के लिए वाला उपाय करना चाहती हैं तो घर की जो बड़ी माताएं बहने होंगी वह इस पांच कलर के फूल वाले उपाय को खास रूप से करें। क्योंकि माताएं बहने घर की लक्ष्मी होती हैं और जब घर की लक्ष्मी कोई खास उपाय करती है तो उसका फल ही बहुत जल्दी मिल जाता है और बहुत बड़ा होकर मिलता है। अन्यथा इस उपाय को कोई भी व्यक्ति कर सकता है चाहे वो बड़ा हो चाहे वो छोटा हो वो बच्चा हो जिस व्यक्ति को ये पांच कनेर के फूल वाला उपाय समझ आ गया वह व्यक्ति इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को सोमवार के दिन जरूर करें क्योंकि उसक उपाय को फल बहुत ही जल्दी मिल जाएगा, क्योंकि सोमवार के दिन भगवान शिवजी बहुत आसानी से प्रसन्न हो जाते हैं। तो आईए, अब हम समझते हैं कि इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को आपको करना कैसे है, और इस उपाय को करने का जो समय है, वो क्या है तो देखिए, सोमवार के दिन किये जाने वाले ये पांच कनेर के फूल वाला जो उपाय है, यह मुख्य रूप से सुभह के समय होगा। किस समय होगा सुभह के समय होगा। प्रदोश काल का रहेगा अब भाई प्रदोश काल का समय भी एक बहुत ही लोगों के मन में प्रश्ण बन जाता है कि भाई यह समय होता कब है कितने बजे से लेकर कितने बजे के का यह समय होता है ताकि हमें उपाय के लिए जो है करने का समय पता लग जाए तो हम आपको बता शाम के 6 बजे से लेकर शाम के 7 बजे के बीच में आप लोग इस 5 कनेर की फूल वाले उपाय को कर सकते हो, तो भाईया बहुत सारे लोग यहां पर यह प्रशन भी जरूर करेंगे कि भाई हम तो नौकरी पे जाते हैं, हम अपनी ड्यूटी पर जाते हैं और आने में हमें देर हो जाती है, तो उस जगह पर हमें क्या करना चाहिए, तो देखिए, उन लोगों को भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, यदि आप लोग इस उपाय को शाम के समय प्रदोशकाल में कर रहे हैं, और यदि आप आने में देरी भी हो जाती है, को आने में 7 बजे तक आप नह है, यह दिन बहुत ही कम आता है, पूरे साल भर में, इसलिए जब आपको मकाम मिल जाए, जब आप इस उपाय को जरूर कर लेना, कोई भी उपाय हो, आप कभी भी कर सकते हो, सोमवार के दिन बस कोशिश करना कि समय के थोड़ा मतलब अंतरगत ही कर लो, पर किसी कारण वश यदि ना कर पाओ, तो फिर आप थोड़ा देरी से भी कर सकते हो, आपको उपाय का फल जरूर मिलेगा, क्योंकि भगवान, शिव, विजन बहुत ज्यादा प्रसन्न होते हैं, सभी भक्त गणों से जो उनको प्रसन्न करते हैं, तो अब हम यहाँ पर समझते हैं, कि आपको उपाय कैसे करना है, सबसे पहली चीज दोस्तों, ये जो उपाय है, ये पांच कनेर के फूल वाला उपाय है, तो सीधी सी बात है, इस उपाय में हमें पांच कनेर के फूल तो लेने ही लेने पड़ेंगे, अब यहाँ पर एक सबसे बड़ी गलती होती है, जो कि आप उपा देते हैं। मतलब कनेर के फूल का पेड जो है, कहीं बाहर लगा हुआ है, वो किसी के अंडर में नहीं लगा हुआ है, किसी का वो पेड नहीं है, तो तो आप बिना पूछे जो है, वो कनेर के फूल तोड़ कर ला सकते हो, कोई सा कनेर का पेड किसी के घर के अंदर लगा हुआ है, और पांच कनेर के फूल आप लोग ले रहे हो, ये उपाय के लिए ले रहे हो, और भगवान शिव जी को उपाय जब हम करते हैं, तो भाई पूर्ण रूप से जो है, हम पूरे विधी विधान से करते हैं, तो इसलिए आप किसी के घर में के अंदर जो पेड लगा हुआ है, कनेर आप उसके पेड़ से पांच कनेर के फूल ले लेना, यदि कोई कनेर का पेड जो है, ऐसे ही बाहर लगा हुआ है, खुले में लगा हुआ है, उस पर किसी का भी कबजा नहीं है, तो वह आप जो है, बिना पूछे भी उस पेड में से तोड़ सकते हो, पर किसी के घर के तो वह उससे सकर ही पांच कनेर के फूल उसके पेड में से लेना। अब आपके पास पांच कनेर के फूल भी आ चुके हैं। लोगों को अपने साथ में कम से कम एक लोटा जलतो जरूर लेकर जाना ही जाना है, सोमवार का दिन रहेगा, वैसे ही माताएं, बहने अपनी पूजन सामगरी लेकर जाएंगी, तो उन लोगों के लिए कोई दिक्कत नहीं है जो प्रतिदिन शिवजी के मंदिर जाते हैं। पूल वाले उपाय को कर रहे हैं। उसी के पश्चात में दोस्तों शाम के समय की बात करें, तो भाई शाम के समय यदि आप लोग इस पांच कनेर के फूल वाले उपाय को कर रहे हो, तो अपने साथ में एक गोल बाती का घी का दीपक जरूर लेकर जाना, जो घी का दीपक वो आठे का होना चाहिए, आठे का होने के साथ में उसके अंदर गोलबाती रखा आएगी, वो गोलबाती आप अपने हाथों से बनाओगे, तो ज्यादा बहतर होगा, साथ ही उस दीपक के अंदर जो मतलब चीज डलेगी वो डालेगी, शुद्ध देसी गाय का घी, उसके अ देखो सुबह यदि उपाय कर रहे हो ना, तो यदि बारहे बजे तक भी उपाय करोगे, तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कर सकते हो सोमवार का दिन बार बार नहीं आता है, पहुँचना है, सबसे पहले तो अपने घर के पास में जो शिव मंदिर हो, शिवालय हो, जहां पर शिवलिंग विराजित हो, वहां पर आप लोगों को पहुँच जाना है, अब वहां पर पहुँच करके सीधा हमें जाकर उपाय करने लग जाना है, नहीं आपको पहले अपना शिव जी के मंदिर के अंदर प्रवेश करना है, भगवान शिव जी के दर्शन करना ह जैसे कि एक लोटा जल जो लेकर गए हैं, भाई वो एक लोटा जल चढ़ा दें। वैसे आप अपनी पूजन अर्चना कर लेना, इसी तरीके से शाम के समय है। अपने मंदिर में किसी और की माचिस ले ली, इस दीपक को जलाने के लिए, यदि आप शाम के समय इस वाले उपाय को रहे हो, तो भाई इस उपाय को करने का फल जो है, उस व्यक्ति को भी मिल जाएगा। जिस व्यक्ति की आपने माचिस ली होगी, इस लिए आप अपने घर से अपनी ही माजिश ले कर जाएं। उसके पश्चात में दोस्तों, आप लोगों को एक बात का और ध्यान रखना है, कि जब आप उस दीपक को जला दो, जलाने के पश्चात उस दीपक से आप चाहो, तो आर्ती भी उतार सकते हो, अन्यथा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप उस दीपक को भगवान शिव जी के इतने पास्मत रखना कि भगवान शिव जी को आंज लगी, थोड़ी दूरी बना कर ही जो है, आप उस दीपक को जो है, भगवान शिव जी के शिवलिंग के पास में रखना, क्योंकि अभी हम भगवान शिव जी को प्रसंद करने वाले हैं, तो इसलिए जो है, अर्चना हो जाती है, फिर आप उसके पश्चात में भगवान शिवजी के शिवलिंग के पास में कहीं बैठ जाईए, सामने बैठ जाईए या आसपास बैठ जाईए, उसी तरीके से शाम के समय है, दीपक जैसे ही लग जाए, तो भाई आप अपना उपाय को यहाँ पर कर सक जाईए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अब हमारे पास पांच कनेर के फूल है, तो सीधी सी बात है कि इन पांच कनेर के फूलों को हमें पांच अलग-अलग जगहों पर यहाँ पर चढ़ाने हैं, अब वो अलग-अलग जगह कौन सी है, वो हम आपको बताते हैं, भगवान शिवजी की शिवलिंग के ऊपर जो गणेश जी वाला स्थान होता है, वहाँ पर अब भगवान शिवजी के शिवलिंग के ऊपर गणेश जी वाला स्थान कहां पर होता है, भगवान शिवजी शिवलिंग होती है, शिवलिंग की जलाधारी होती है, जलाधारी का जो right hand side होगा, मतलब शिवलिंग की तरफ से खड़े होकर देखना कि भगवान शिवजी का सीधा हाथ कौन सा है, right hand side कौन सा है, उस right hand side पर आपको ये पहले नंबर का कनेर का फूल समर्पित करना है, और जो फूल का खिला हुआ भाग होगा, न वो शिवलिंग की तरफ करके ही आप लोग जो है इस पहले नंबर के फूल को भगवान गनेश जी वाले स्थान पर समर्पित करना, जलाधारी के hand side पर अब दोस्तों निकाल लेना, अपना दूसरे नंबर का कनेर का फूल, अब दूसरे नंबर के कनेर के फूल को आपको कहां पर समर्पित करना है या आपक समर्पित करना है, भगवान कार्तिकेय जी वाले स्थान पर अब गनेश जी वाला स्थान राइट हैंड साइड पर होता है, तो कार्तिकेय जी वाला स्थान लेफ्ट हैंड साइड पर होता है, जलाधारी के उपर है, तो जलाधारी के उपर जो लेफ्ट हैंड साइड का जो अब बात आती है तीसरे कनेर के फूल की, तो तीसरे कनेर के फूल को भी आपको लेना है, और इस तीसरे कनेर के फूल को माता अशोक चंदर जी वाले स्थान पर समर्पित करना है, अब ये माता अशोक सिंदर जी का स्थान कहां पर होता है, दोस्तों ये जो स्थान होता है ये इन दोनों फूलों के बीचों बीच चड़ेगा, मतलब जहां पर माता अशोक सुन्दर जी का स्थान होता है, खिला हुआ भाग शिवलिंग की तरफ करके ही जो है, इस तीसरे नंबर के फूल को आप समर्पित कर देना, माता असकचंदी वाले स्थान पर अब बात आती है दोस्तों, जो चौथे नंबर का फूल ये आप लोगों को कहां पर समर्पित करना है, ये आप लोगों को समर्पित करना है, भगवान शिवा जी की शिवलिंग के ऊपर जो एक पात्र टंगा हुआ होता है, जिससे बूंद बूंद करके जल टपकता है, जिसके अंदर शिव जिव जी की पाँच बेटियों का स्थान होता है, जया, विश, हरा, शामली, बारी, दोतली और देव, उस पात्र के अंदर जो है, आप लोगों को क्या करना है, ये चौथे नंबर के फूल को समर्पित करना है, यदि किसी कारणवश आपका वह पात्र, जो शिवलिंग के उपर जो पात्र टंगू होता है, जिससे बूंद-बूंद करके जल टपकता है, वह पात्र उपस्थित ना हो, तो वह आपको क्या करना है, कि शिव जी की पाँच बेटियों का नाम लेकर, जया, विश, हरा, शामली, बारी, दोतली और देव का नाम लेकर जो है, इस पात्र नंबर के फूल को, उसके पश्चात में दोस्तों बात करते हैं, आखिरी नंबर के पांचवे नंबर के फूल को, जो कि आखिरी फूल है हमारा, इस पांचवे नंबर के फूल को आपको क्या करना है, यदि आपके मतलब जिस मंदिर में आप गए हो, वहाँ पर यद इस पांचवे नंबर के कनेर के फूल को छुआ है, स्पर्ष कराना है, और स्पर्ष कराने के पश्चात इस पांचवे नंबर के फूल को आपको क्या करना है, भगवान शिव जी की शिवलिंग के उपर समर्पित कर देना है। फूल का, वो सामने की तरफ होना चाहिए, जलाधारी की तरफ होना चाहिए, और डंडी का जो भाग है, वो शिवलिंग के पीछे की तरफ होना चाहिए, फूल की. तो इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है, जैसे ही आप लोग को ये पांचों फूल समर्पित कर दे देते हैं, वही पर भगवान शिवजी के शिवलिंग के पास में बैठ कर जो है, हाथ जोड कर, विनती करकर अपनी वह मनोकामना बोलना, जिस मनोकामना के लिए आप यह वाला उपाय कर रहे हो, अपनी वह दुहक और समस्या बोलना, जिसके लिए आप लोग अपना ये वाला उपाय रहे हो, अपनी किसी भी एक मनोकामना के लिए ये वाला उपाय करना, दो तीन मनोकामना एक साथ मत बोलना, कोई भी एक मनोकामना बोल देना, अपने शिवजी के दर्शन करके उनको धोक देकर अपने घर पर वापस जा सकते हो। इसी के साथ में दोस्तों इसको करने से आपको बहुत ही बड़ा फल मिलेगा। आपकी मनो कामना बहुत ही जल्दी पूर्ण होगी।